तो चलो आज हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है, जिसका नाम है ये। अरे ये कौन बना दिया? अरे ये है, इसका नाम है परमाणु। हाँ पहचान लो, ये है परमाणु। अब इसका चीरेंगे पेट, अब बन जाएगा इसका ऑपरेशन और नाम देंगे परमाणु संरचना। जी हाँ, क्या बोले सर? ये है परमाणु और इसको चीर फाड़ करना, देखना इसके पेट में कौन चीज है। अच्छा इतना करना है, यानी डॉक्टर बनना है। अरे नहीं, डॉक्टर नहीं बनना रे पागल, परमाणु संरचना देखना है। परमाणु संरचना का मतलब क्या? संरचना, जैसे मेरा संरचना। अच्छा मेरा संरचना, हम कैसा संरचना दिख रहे हैं, मेरा चेहरा कैसा दिख रहा है, खराब या अच्छा? उसी तरह बाहरी से तो दिखा, लेकिन अंदर से कौन दिखेगा? तो अंदर से दिखाने के लिए ऑपरेशन करेंगे, पेट चीर के दिखा देंगे, ये लो अतरी और ये लो किडनी और ये लो आपका जो भी बचा हुआ शेष है। उसी प्रकार हम इसको भी पेट चीरेंगे, बाहरी से तो देखेंगे ही देखेंगे, इसके अंदर कौन ची कौन ची है। इस पूरा चैप्टर में परमाणु संरचना यानी इसके बारे में जानेंगे, यानी यह है परमाणु और इसके संरचना के बारे में बात करेंगे तो मेरा नाम हो जाएगा परमाणु संरचना। एक बात क्लियर? अब ध्यान दो, ठीक है सर, वो तो बात समझ गए, लेकिन आगे क्या, आगे क्या? तो ये जो चट्टा दिख रहा है ना परमाणु, ई कौन चीज है? तो ई कौन चीज है? अंग्रेज जो दे दिया ना, एक अंग्रेज था, है ना, विदेशी लोग, जिसका नाम था जॉन डाल्टन। कौन था? डाल्टन। यही चट्टा अपने तो मर गया बूढ़ो, अपने तो बूढ़ो मर गया और नाम दे के चला गया परमाणु, और हमारे प्यारे प्यारे बच्चों को परेशान कर रहा है। नहीं सर, हम तो परेशान नहीं हो रहे, परेशान तो ये परमाणु कर रहा है। अरे यही तो बोले, डाल्टन ने इसका नाम दिया परमाणु। चलो छोड़ो, परमाणु क्या था वो हमको आपको बताते हैं। तो परमाणु जो है ना, किसी भी पदार्थ, अब सर पदार्थ क्या हुआ, अच्छा कुछ भी हो जाए दुनिया में, जो भी चीज है वो पदार्थ। पेन, पंखा, कुर्सी, टेबल, बोर्ड, हम, अच्छा हम नहीं, हम है जिंदा, हम है लिविंग, है ना, तो हमारे अंदर कोशिका होगा, ठीक है ना। तो सिंपल सा बात है, पदार्थ।
के अंदर पदार्थ जिस चीज से बना होता है, तो कौन चीज से बना होता है सर जी? तो ये तो परमाणु से बना होता है। जिस प्रकार मनुष्य, जिस प्रकार मनुष्य कौन चीज से मिलकर बना है? कौन चीज से मिलकर बना है? कोशिका से। उसी प्रकार पदार्थ भी परमाणु। अरे परमाणु बस याद रख लो ना, हाँ परमाणु होता है। नाम में क्या, मेरा नाम Sharvan है तो Sharvan है। अब मेरे अंदर वाला जो भाग है, हम जिस चीज से बने, Sharvan का कोशिका। उसी तरह अगर ये ईटा है, तो मान लो ये पदार्थ का नाम है ईटा, ईटा, ईटा का परमाणु। समझ में आ रही बात? हाँ सर, इतना तो बात समझ में आ गया। आगे आगे क्या, ये तो डाल्टनमा जो है, ये तो परमाणु का नाम दे के चला गया, अब परेशानी तुम लोग को भी दे के चला गया। अब क्या होगा, अब बात हम बात बता रहे हैं, ये तो अंग्रेज हैं, कणाद, महर्षि कणाद, हमारे जो है ना ऋषि मुनि बहुत ही चालाक थे, चालाक नहीं बोलेंगे, बहुत ही तपस्वी थे। बैठले बैठले पूरा दुनिया को देख लेते थे, दुनिया में कौन चीज हो रहा है, कौन चीज घट रहा है, कौन मर रहा है, कौन जी रहा है, आने वाला क्या है, भूत भविष्य वर्तमान सब देख लेता है, अपना तपस्या से देख लेता है। उसी तरह इन्होंने इसका नाम दे दिया, लेकिन ये नाम नहीं दिया। ये बहुत चालाक था ना बुढ़ऊ, ये महर्षि कणाद बहुत ही चालाक था। ये बुढ़ऊ बोला कि पदार्थ को टुकड़ा करोगे, कट कट कट, एक समय ऐसा आएगा वो कटेगा नहीं, एक समय ऐसा आएगा वो कटेगा नहीं। हाँ सर जी, कटेगा तो नहीं एक समय, जैसे हम पेज फाड़ रहे, फाड़ते जाएंगे फाड़ते जाएंगे, एक समय ऐसा आएगा तो फटबे नहीं करेगा, छोटा था। अरे उससे भी छोटा चीज की बात कर रहे हैं, तो पदार्थ को कट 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 करते जाएंगे ना, तो एक समय ऐसा आएगा और नहीं कटेगा और नहीं टूटेगा। ठीक है, पदार्थ और नहीं टूटेगा। ये महर्षि कणाद यानी कि महर्षि जी कह के विदा ले गए इस दुनिया से, है ना। बड़ा चालाक थे, भले नाम नहीं दिया, नाम भी दे देता कितना बढ़िया रहता, हम भी भारत का नाम लेते, है ना, परमाणु कुछ और नाम रखते। ठीक है, इतना बात समझ मारी बात। आगे आगे क्या है, तो अब हम लोग थोड़ा सा परमाणु का परिभाषा देख लेते हैं। परमाणु जिसको अंग्रेजी में atom कहते हैं, क्या कहते हैं? atom. Atom एक ग्रीक भाषा है जिसमें इसका मतलब है नाय कटबो, नाय कटबो यानी कटना, और नहीं कटेगा, है ना, मतलब अविभाज्य है। इसका मतलब क्या है? अविभाज्य है। इतना बात समझ में आया? हाँ सर, इतना तो बात समझ में आ गया, तो और नहीं कटेगा। अब क्या करें सर जी? तो परिभाषा देते हैं, परिभाषा है, और ये परिभाषा डाल्टन ने ही दिया था कि किसी भी पदार्थ का वह छोटा भाग, सबसे छोटा भाग जो और विभाजित नहीं हो सकता है, उसे परमाणु कहेंगे। लेकिन आजकल के समय में, है ना, तुम लोग के समय में, अच्छा मेरे समय में, तुम लोग के समय में, मेरे समय, अभी तो तुम लोग बच्चा है, तो हम लोग के समय में, अच्छा हमसे भी थोड़ा सा बुजुर्ग लोग, मेरे दादाजी के समय में बोला गया था कि परमाणु अविभाज्य है, लेकिन इसको कट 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 और काट दिया। अंग्रेज जो दिया था ना परमाणु के बारे में अविभाज्य है, गलत हो गया, इसको और काटा गया, है ना, जिसका नाम होगा इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन। अभी सर कौन सी है इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन बोल रहे। परमाणु को काटा गया, पहले बोला नहीं काटा गया, बड़ा कंफ्यूजन है सर जी। पहले बोलते हैं आप काटा गया, नहीं काटा गया, फिर बात बोलते काटा गया। एक बात बोली, या तो काटा गया या तो नहीं काटा गया। देखो डाल्टन ने बोला परमाणु अविभाज्य है, किसने बोला? डाल्टन ने। ये चट्टा जो है ना बोल के चला गया, और इसके बात को जो है ना लगभग कई सालों तक इसके बात को वैसे ही रहने दिया। जब बाद में पता चला कि परमाणु के अंदर भी है ना, उसके अंदर भी कण है, और उस कण का नाम है इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन। बस इतना याद रखो, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन। अब ई हो जाएगा सबसे छोटा, सबसे छोटा इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, है ना। फंडा, इसको बोलते हैं फंडा, फंडामेंटल पार्टिकल्स, पार्टिकल्स, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं मूलभूत, है ना, कण। तीन गो ऐसा कण है, कौन कण सर? अरे किस पदार्थ के अंदर परमाणु हुआ, परमाणु सबसे छोटा है लेकिन उसके अंदर तीन चीज है। बस इतने तक, इससे आगे नहीं रखेंगे क्योंकि आप भग, आप जो है ना वैज्ञानिक लोग, वैज्ञानिक लोग भी थक गया, बोला अब हमसे नहीं होगा, अब हम इसको कितना अंदर देखेंगे? तो बोले जा, गॉड बनाया इस दुनिया का सब कुछ, चलो गॉड पार्टिकल नाम दे देते हैं। तो बाद में वैज्ञानिक लोग ने बोला चलो गॉड पार्टिकल नाम दिया है। उसने भी मान लिया कि दुनिया किसने बनाया, भगवान ने बनाया, इसलिए वह पार्टिकल यानी वह छोटा से छोटा, सूक्ष्म से सूक्ष्म कौन? सीव। सूक्ष्म से सूक्ष्म कौन? सीव। सीव तो जानते ही है ना, सूक्ष्म से सूक्ष्म सीव होते हैं। ठीक है, तो ये हम आप लोगों को बताया परमाणु क्या होता है, समझ में आया? चलो परमाणु के बारे में बता दिए। परमाणु को तीन भागों में बांटा गया है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन। बोलो, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन। अच्छा, एक एग्जाम में आते रहता है, उसके बारे में बता देते हैं। ईट पर नाचे, तो एक ट्रिक याद करना, ई फॉर इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन का खोज किसने किया? थॉमसन ने। किसने किया? थॉमसन ने। प्रोटॉन का खोज रदरफोर्ड ने, रदरफोर्ड ने। और नाचे में न्यूट्रॉन का खोज चैडविक ने, चैंड चैडविक ने। इसको थोड़ा सा याद कर लेना, नॉलेज के लिए बता दिया है, आगे भी नाम आएगा और बताते रहेंगे। ईट पर नाचे, ये ट्रिक है, आप याद कर लेना। ईट पर नाचे, इलेक्ट्रॉन का खोज थॉमसन ने किया, प्रोटॉन का खोज रदरफोर्ड ने किया, और नौ फॉर न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन का खोज किसने किया? ये तीन चट्टा है जो बहुत परेशान करता है, है ना। ये तीन जो चट्टा है बहुत खराब, विदेशी लोग बहुत परेशान करता है, है ना। हम लोग के यहाँ घुस गया, ये किए वो किए, ऐसा करो ऐसा करो, पढ़ते रहो, है ना। चलो अब आगे बताएं, अब क्या हुआ, आगे की ओर बोलते हैं। अब जो हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक होने वाला है उसका नाम है कैथोड किरण की खोज, इलेक्ट्रॉन का खोज। इलेक्ट्रॉन का खोज कैसे किया गया उसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है।